तो मुझे बता है आप लोगों को फोन में कस्टमाइजेशन का तो काफी जादा शौक है और उसके साथ ही Android Wallpaper कस्टमाइजेशन का तो और वी जादा है तो उसी को मद्दे नगजर रखते हुए आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Top 5 Live Wallpaper Apps for Android that you should use right now और यह जिननी भी Apps के में बात करने वाला हूँ यह सारी की सारी आपको क्ले स्टोर से ही डाउनलोड करने को मिल जाएगी कहीं से आपको साइड लोड करने के जरूद नहीं है सो बिना कोई सेकेंड वेस्ट करते हुए एडिटर भाई आप इंट्रो चला दीजिए सो जो सबसे पहली लाइव वालपेपर एप आपके Android फोन के लिए that is live art इसमें आपको different type की artistic and parallax wallpapers देखने को मिल जाएगी इसमें काफी सारी free version भी है और आपको paid versions भी दिखेंगे सो जैसे ही मैं इस अपको खोलता हूँ मुझे यहाँ तॉप पे ऑप्शन दिखा देता है स्पेशली इस wallpaper में तो कुछ जाद ही अच्छा लग रहा है क्योंकि एक तो आर्ट भी अच्छी है और दूसरी तरफ आर्टेस्ट भी इसके साथ यह आपको अलग से exclusive animation और different type of artist की paintings की जो वालपेपर होती है वह भी देखने को मिल जाती है बट दिबहुतार पेट So second number पे आजाता है Chroma Galaxy live wallpaper app अगर आपको abstract art जादा पसंद है then this is the app for you इसमें भी आपको free और paid दो नवी versions देखने को मिल जाएंगे So जैसे ही मैं इस app को खोलता हूँ तो मुझे यहाँ पे काफी सारी different different type की live wallpaper देखने को मिल जाती है जो की abstract art है और काफी जादा colors की option भी देखने को मिल जाते है Example के तो आपर मैं इसको select कर लेता हूँ and now I'll set it as the wallpaper So जैसे ही आप download button पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको दो option दिखाएगा set still wallpaper और set motion wallpaper So I'll click on set motion wallpaper and थोड़ी तर जरूर लगती है इस wallpaper को download होने में and download होने के बाद you can set it as a wallpaper So मैं यहाँ पर set पर click कर देता हूँ for home screen and lock screen और जैसे ही मैं lock screen को खोलता हूँ तो यहाँ पर बहुत ही subtle animation देखने को मिल जाती है और यह बहुत धीरे-धीरे करके बढ़ती है and as you can see यहाँ पर change भी हो रही है So different different colors के आपको काफी soothing live wallpapers इस app में देखने को मिल जाती है यहाँ पर मुझे काफी सारे sections already देखने को मिल जाते है explore tab में जैसे कि minimal, amoled, movies, landscape, anime So example के तौर पर मैं यहाँ पर select कर लेता हूँ anime and let's wait for a while जैसे कि आप इस live wallpaper में देख सकते हैं यहाँ पर snorlax है और वो सो रहा है तो मैं इसको select कर लेता हूँ as a wallpaper जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर आपको search icon देख जाता है यहाँ पर आपको जिस भी type की wallpaper सर्च करनी है वो आप easily कर सकते हो And not just that यहाँ पर जैसे आप settings के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक option दिखेगा auto change नाम से तो इस लिस्ट में आप अपनी जितनी भी wallpaper से उनको add कर सकते हैं और वो time to time change होती रहेंगी उसे जाप से आप इसको set कर सकते हैं अपना time अपने हिसाप से लगा कर For example के लिए मैं यहाँ पर select कर लेता हूँ live wallpapers का third वाल वर्जिन And then you can also select variant different type of colors आप उसमें night mode अगर आपको लगाना है तो वह भी कर सकते हैं Dark text यूज करना है that you can also do that और यहाँ पर आपको एक preview दिखाएगा उसके बाद आप जिस क्लिक कर देजे set wallpaper पर And after that अगर आपको अपनी live wallpaper का parallax effect थोड़ा सा change करना है या फिर modify करना है तो उसकी भी settings आपको यहाँ पर काफी सारी दे रखी है जिसमें से आप swipe effect को enable disable कर सकते हो Battery अगर आपको save करना है उसका भी toggle दे रखा है Tilt अगर आपको जादा बढ़ाना है जिससे जरूर battery consumption बढ़ जाएगा लेकिन आपको एक अच्छा effect देखने को मिलता है तो यह सारी customization आप कर सकते हो अगर हम shape और size पर जाएं तो वहाँ पर भी आपको काफी सारी settings दे रखी है लेकिन खास बात यह है कि आप इसको अपने हसाब से adjust और customize कर सकते हो और जो customization है उनका तो मैंने सिर्फ overview दिया है अगर आप और detail में जाते हो तो आप काफी सारी basic से basic चीज़े भी change कर सकते हो which is a very good thing for a wallpaper app especially when it's a live wallpaper 5th नंबर पे जो wallpaper है उसका नाम है well paper नहीं कोई typo नहीं हु यहाँ पर मुझे wallpapers के option दिखा देता है इसमें total six options है तो अगर आपको जो भी पसंद है आप अपने हिसाब से select कर सकते हो जैसे कि मुझे यह जो planets वालपेपर है यह काफी अच्छ लगा cosmos नाम से है इस पर अगर मैं view पर click करता हूँ यहाँ पर मैं set wallpaper पर click कर देता हूँ उ आप entertainment पर कितना अपने screen time पर दाते हो जैसे ही मैं अगर back जाता हूँ wallpapers मेरी set हो गई है और जैसे ही मैं अपने phone को unlock करता हूँ and then if I just tap on it तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारा timings मेरे को दिखा देगा जो कि काफी एक अच्छा intuitive सा experience है और बाकी wallpaper apps में ऐसा कोई feature नहीं है which is a pretty good thing of this app तो यह दी ऐसी पांच live wallpaper apps जो कि मुझे definitely लगा आप लोगो के साथ share करना चाहिए ताकि आप अपने Android phones में इनको easily use कर सको और experience भी मुझे बता सको कि आपको कौनसी app अच्छी लगी और वो करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है बस नीचे जो comment section है उसमें comment कर कर दीजिए इसके साथ ही वीडियो को लाइक भी कर दीजिए वीडियो को शेर करें अपने friends and family के साथ और अगर आपने geeky fat channel को subscribe नहीं कर रखा अभी तक तो वह भी फटावच से कर देए रिली हूप आपको यह लाइब वाल पेपर एप्स पर Android काफी पसद आई हो और ऐसा ह कर दो कर दो